कि यस एक कोश्चन देखते हैं देखी क्या है आप टोटल ओफ 324 नोट्स 324 नोट्स 20 रुपीज और 50 रुपीज में का सम रुपीज 1,2,4,5,0 the number of रुपीज 20 रुपीज यानि आप अगर इन 20 रुपीज और 50 रुपीज को एड़ कर देते हैं तो 1,2,4,5,0 होता है और अगर इन रुपीज को अलग अलग गिने तो 324 यानि अगर आप इसको सपोज X और इसको Y कंसीडर कर लें तो नोट्स प्लस 50Y equal to a 1,2,4,5,0 यानि यह सिंपल कोशन हुआ इसमें आप से 20 रुपीज या 50 रुपीज के number of note पूस सकते थे तो सिंपल आप पहले तो 0 कैंसिल कर देजिए जिससे थोड़ा सा कोशन easy हो जाए 1,2,4,5 और इसमें 2 का multiply करते हुए ही even आप से क्योंकि इसमें X पूछा तो आप 5 का भी multiply कर सकते थे और 2 का भी कर सकते थे आपके पास answer directly आ जाता तो आपने अगर माल लो 5 का क्या होता तो Y cancel हो जाता जिसे 20 का पूछा है तो आप लिखते 5X प्लस 5Y और 5 का multiply कर देते या फिर 2 का multiply कर देते जो भी करना चाहें दोनों कर सकते तो माल लेजे मैं अभी दोनों ही बताता हूँ तो 2X प्लस 2Y equal to 648 राइट अब आप क्या कर य माइनस कर दीजिए यह करा माइनस तो यह हो गया 3Y यह कितना हो जाएगा 7 यह हो जाएगा 9 और यह हो जाएगा 597 तो Y को divide कर यह तो 199 यानि अगर आप से पूछा जाए कि 50 रुपीज के कितने नोट थे तो आप बोलते 199 और 324 माइनस 199 कर देंगे तो 125 यह 20 के नोट सा जाए तो correct answer is 125 रुपीज